फ्रेंट्स थरंड के मौसम में थोड़ा सा गर्मा गरम और चटपटा खाना सभी को पसंद होता है तो बस उसी बात को ध्यान में रखते हुए आज में आप लोगों के साथ फूल कोपी का बहुत ही टेस्टी और एकदम चटपटा सा नाचता शेयर करने वाले हूँ जिसे हम हरे दिनी की तीखी सी चटनी के साथ बनाएंगे चटनी थोड़ी अलगते रिकी से बनाएंगे तो चलिए बहुत ही जटपट से वीडियो स्टार्ट करते हैं अगर आप लोगों को वीडियो थोड़ा भी अच्छा लगे तो वीडियो को लाइक जरूर कर दें यही व अधा किलो जितना फूल गोबी ले लिआ हैं अच्छा साफ सुथ्रा मैंने फूल गोबी लिया लेकिन उसके जो हरे वाले डेंटन हैं सबसे पहले इसे अलग कर देंगे क्योंकि इसकी तो कोई ज़रूरत नहीं है और उसके बाद हम गोबी के बड़े बड़े से फूल कट क लिए गोबी को इसी तरीके से कवर करके चोड़ दें और पंदे मिन रखते हैं और इसी बीच हमने पानियों बलने के लिए करीब एक लीटर और इसमें डाल दिया थोड़ा सा नमक और साथी डालेंगे बिल्कुल थोड़ी सी हल्दी पाउडर इसे गोबी का कलर बहुत ही फूल गोबी हो चुका है उसे भी इसी में डाल देंगे फ्रेंड्स आपको इसमें गोबी को उबालना नहीं है सिर्फ ब्लांच करना है और ब्लांच करने का मतलब है कि बहुत हलकी से सॉफ्ट हो जाए तो उसके लिए सिर्फ 2-3 मिट के लिए ऐसे ही छोड़ दें उसके ब आप एक स्ट्रेणर लें और गोबी का जितना भी एक्स्रा पानी है उसे रिमूफ कर दें वनना गर गोबी इसी गरम पानी में रजाएगी तो बहुत ज्यादा पक जाएगी और हमें मैसी सी गोबी की ज़रुत नहीं है और यह देखे एक दम फूल सेपरेट है और जान लेंगे और बिसिन को चानने के बाद हम इसमें कुछ और चीज डालेंगे जैसे कि हम डालेंगे थोड़ी सी हल्दी पाउडर और यह लिया है एक ठीश पून जितना जीर करण फ्रों पाउलेंगे बहुती हम बार टिबल श्रा रेसिपी है और क्रोंट बीद पूले आ तो इसकिप कर दिजिए तीन चार हरी मिर्चें तीन चार कलिया लासुन की ले लिती आदा इंचा द्रक का टुकड़ा और यह गया टेस्ट के हिसाब से नमक और यह डाल दिया लास्ट में खूब सारा कटा हुआ हरा दनिया में प्यास और फ्रेंट्स अगर प्यास भी नहीं खाते हैं तो इसलब एक उड़क आद बिनाने गया बहुत जघ्र आपको गाड़ा सा में टैयार आंगा अगर बैट्र रन्यू गया तो बाद में प्रयूलना से स्टार्टिंग में इस बात का भी ध्यान रखें और अच्छे से हम इसे एकदम स्मूद बना कर तयार कर लेंगे और यह देखिए बैटर एकदम पर्फेक्ट बनकर तयार हो चुका है तो कवर करके इसे पंदे मिनिट के लिए एक साइट से रख देते हैं और इसी बीच बनाएंगे हम एक बढ़िया सी चट्नी उसके लिए अर चिट्नी को तीखा करने के लिए हम इस पर डालेंगे हरी भली मिर्चे अगर लाल मिर्चे डाल देंगे तो चट्नी का कलर उतना बढ़िया नहीं रहता है और यह गया चूर पाउडर डाल देंगे मैंने करीब एक टी स्पून जितना हम चूर पाउडर लिया है आप चाहें तो इसकी जगे हिंका चार डाल सकते हैं और यह गई मुफली के दाने इससे आपको दो फाइदे होंगे एक तो कलर अच्छाएगा और दूसरे आपकी चट्नी पानी ही छोड़ेगी तो बस पानी की बाद चल रही है तो थूड़ा सा पानी राल दिया और जार कर डखकल लगा कर हमने चट्नी को पीस ले देखे कितना बढ़िया और खुबसूरत सा कलर आया है और इसी पीस जो हमारा बैटर रखा था उसे रखे हुए अब 10-15 मिनेट हो चु अब चुछा है तो बस एक बार मिक्स करेंगे थूड़ा जादा ही गाड़ा लग रहा है तो थूड़ा सा मैंने गे पानी डाल दिया और उसके बाद मिक्स किया अच्छे से मिक्स करने के बाद हम इसमें डालेंगे बेकिंग पाउडर बन एर्थरी स्पून जितना आपको इसमें बेकिंग पाउडर ही डालना है खाने वाला सुड़ा ना डाले और ना ही आप इसमें इनो का यूज करें बस थूड़ा सा बेकिंग पाउडर डालकर अच अच्छे थंडे हो चुके हैं वह बिल्कुल बढ़िया से हम जो हमने बेशन तयार करें था उसमें कोट करेंगे और इस गर्म गरम ऑईल में डाल देंगे इसके लिए आपको जो ऑईल गरम करना है वह बहुत जदा गरम नहीं करना है ना बहुत ही जदा ठंडा रखना है मीड करेंगे उतने क्रिस्पी नहीं बनेंगे तो बस इस तरीके से मैंने एक एक करके यह पकोड़े इसमें डाल दिया है और उलट पर अटकर हम इसे करीब 4-5 मिन तक सेखेंगे गोभी मारी थोड़ी सी पकी हुई है बेशन को पकने में ज्यादा समय नहीं लगता और अभी हम पूरा पकाना भी नहीं है तो बस चार से पास मिन बाद जब इस पर अच्छा सा गोल्डन कलर आ जाए आप इसे निकाल लीजिए तो बस एक नैपकिन लिया और उस पर हम इस तरीके से पकोड़े निकाल लेंगे इसमें भी खाने में बहुत ही डेसी है लेकिन हम बना रहे ह जब बर्दस्त वाले क्रिस्पी पकोड़े तो उसके लिए आपको एक और प्रोसेस करना हुआ इसे हलका सा थंडा कलें और उसके बाद आप एक पकोड़ा लेते जाए और इस तरीके से एक नैपकिन लिया हादेली के बीच में हलका सा प्राइस करें जिससे यह थोड़ा सा और इसके बाद हम इसे दुबारा से शेकेंगे अपर प्र chopped कि इस आपारा करना तो इस थे प्रकों प्रेशा सरी किई लिए उतने चल्ट प्रस्थ आप प्रस्थ करेंगे और यह लीजिए मैंने सभी पकॉड़ों को इस तरीके से हलका सा फ्लैट कर लिया है और पकॉड़े दुबारा से तेल में जाने के लिए बिल्कुल तैयार है और अब तेल को कर लिया हमने एकदम हाई फ्लेम पर क्योंकि पकॉड़े तो अल्रेडी सीके हुए है बस इने करना क्रिस्पी और हाई फ्लेम पर सिर्फ आप इसे दो से धायम नट तक सेकेंगे तो आपको खुदी पते चल जाएगा कि पकॉड़े बहुत ही क्रिस्पी देयार हो रहे हैं कि इन पकॉड़ों में आपको बिल्कुल अलग तरीकी का टेस्ट मिलने माला है बहुत ही जबरदस आप चाहें दोने दही के साथ भी तब भी बढ़िया टेस्ट करेंगे सांस के साथ भी बहुत बढ़िया लगते हैं और वरना पैस्ट कॉमिनेशन तो अपने हरे दिने की चटनी है और यह लिए प्लेटिंग की बारी आ गई यह रखी हरे दिनी की चटनी साथ में थूड़ करेंगे हम हरे दन्य की पती से गार्नेशिंग जिससे देखने में भी बढ़िया लगेगा और यह लिजी हमारे गर्मा गर्म चट पटे और जबर्दस कुस नए तरीके से बने वे पकॉड़े पनकर तैयार होगा है उमीदे रेसिपी जरूर परसंद आएगी क्योंकि सर्द भी पसंद आई होगी वीडियो को लाइक करें फ्रेंड फामली में शेयर करें चैनल पर नए महमाने चैनल को सब्सक्राइब करें और साथी बेल एकन को प्रेस करना बिल्कुल भी न भूले थैंक यू झाल बेले किश्ट बेल यूले इंक बाति रेस बाति करें इंक प्रेंगी करूए लाइक